चलो आज मैं आप लोगों को बिना लहसुन प्याज से बने राजमा बनाना सिखाती हूँ, जो बहुत ही जल्दी बनकर रेडी होते हैं। तो बस यहाँ पर करना क्या है, सबसे पहले यहाँ पर हमें तीन कटोरी राजमा लेना है। राजमे की क्वांटिटी आप लोग अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं, जिसको मैंने तीन से चार घंटे पहले अच्छे से भिगो कर रख दिया था। इसको तीन से चार बार अच्छे से धो लेंगे। फिर यहाँ पर हम ले लेंगे एक प्रेशर कुकर, जिसके अंदर ये सारा राजमा ऐड करेंगे। उसके बाद इसमें एक कप अच्छे से पानी डाल देंगे। फिर ना इसका ढक्कन लगाएंगे और इसमें ना तीन से चार सीटियाँ लगा देंगे। तो बस यहाँ पर मैंने इसमें तीन से चार सीटी लगा ली है। अब हम इसको चेक करेंगे कि ये अच्छे से बॉईल हुआ है या नहीं। तो देखिए ये बहुत अच्छी तरीके से बॉईल हो चुका है। तो चलो अब इसके अंदर ऐड करने के लिए हम ले लेते हैं कुछ मसाले। तो टेस्ट के हिसाब से ही आप लोग मसाले ऐड कीजिएगा, जैसे कि चाट मसाला, मैगी मसाला, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, गरम मसाला, कश्मीरी लाल मिर्च, नमक ऐड करेंगे। फिर यहाँ पर हम सबसे पहले ले लेंगे एक मिक्सी जार, जिसके अंदर मैंने यहाँ पे तीन से चार मीडियम साइज़ के टमाटर को इस तरीके से स्लाइस में कट कर लिया है। इसको हम एक मिक्सी जार में डाल देंगे। उसके बाद इसके अंदर तीन से चार हरी मिर्चों को ऐड करेंगे और इसका ढक्कन लगाएंगे। इसकी ना हमें एक फ़ाइन पेस्ट बनाना है। देखो इस तरीके से हम इसका एक फ़ाइन पेस्ट रेडी करेंगे। उसके बाद यहाँ पर हम ले लेंगे एक पैन, जिसके अंदर ऐड कर लेंगे सरसों का तेल। आप लोग इसको बटर में भी बना सकते हैं, पर सरसों के तेल में ना ये बहुत ही स्वादिष्ट बनता है, तो आप लोग भी यही ऐड करना। इसको अच्छे से गर्म करना, इसके अंदर कुछ खड़े मसाले डालना, जैसे कि तेज पत्ता, हल्का सा हींग डालना, हल्का सा ज़ीरा डालना और सूखी लाल मिर्च डालना और इसको लो फ्लेम पे हल्का हल्का सा भून देना। उसके बाद यहाँ पर अपनी सारी टमाटो की प्यूरी ऐड करना और इसको भी अच्छे से भून लेना। टमाटो की प्यूरी के तब तक भूनते जाना जब तक इसका ऑयल साइडों में नहीं आएगा। उसके बाद जो आप लोगों ने मसाले निकाल कर रखे हैं ना, वो सारे इसके अंदर ऐड कर लेना। उसके बाद इसके अंदर हल्का सा पानी डालना। गाइस इसमें पानी का ज़्यादा यूज़ नहीं रखना है, बस हल्का सा ही ऐड करेंगे, जिससे कि मसाले अच्छी तरीके से भुन जाएंगे और ये जलेंगे भी नहीं। उसके बाद इसको मिक्स कर देंगे। फिर यहाँ पर ना इसका ढक्कन लगाएंगे और लो फ्लेम पे पंद्रह मिनट तक इसको अच्छे से कुक कर लेंगे, क्योंकि यार जब तक हमारा मसाला अच्छे से नहीं भुनेगा ना तब तक हमारी सब्ज़ी भी टेस्टी नहीं बनती। तो बस मसाले को आप लोगों को बहुत अच्छे से भूनना है, जिससे कि इसका ऑयल साइडों में आ जाएगा। तो यहाँ मसाला अच्छे से भुन चुका है, देखो इसका ऑयल भी साइडों में आ गया है। तो बस इसको इसी तरीके से ही भून लेना। उसके बाद यहाँ पर अपने सारे बॉइल्ड राजमा ऐड करना।
मसाले में राजमे को ना बहुत अच्छी तरीके से मिक्स कर देना। तो गाइज़ आप लोग भी ना इसको किसी भी ओकेशन या बर्थडे पार्टी के लिए तैयार कर सकते हैं। ये विदाउट लहसुन प्याज से बना है और ये बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप लोग भी फटाफट से वीडियो को फॉलो कर लो और एक बार ट्राई कर लो। इसको अच्छे से मिक्स कर कर ढक्कन लगाओ और पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पे कुक करो। तो लीजिए यहाँ पर हमारा विदाउट लहसुन प्याज से बना हुआ राजमा बनकर रेडी है। इसको एक बार फिर से चला लेना। उसके बाद इसमें ऐड कर लेना रोस्टेड कस्तूरी मेथी, जिससे कि इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आ जाता है। उसके बाद यहाँ पर फ्रेश क्रीम ऐड करना या फ्रेश मलाई, ये ऑप्शनल है, बट इससे डालने से ना इसका फ्लेवर और भी ज़्यादा दुगना हो जाता है। उसके बाद गार्निश कर लेना इसके ऊपर अच्छे से हरा धनिया। तो लीजिए भाई, हमारे यहाँ पर राजमा बनकर अच्छे से रेडी हो चुके हैं। आप लोग भी इस रेसिपी को ज़रूर फॉलो करना, आप लोगों को भी ये राजमा बहुत पसंद आने वाले हैं। बस इसको एक बार फिर से मिक्स कर लेना। फिर इसको ना फटाफट से एक प्लेट में राइस लगाना और इसको अच्छे से सर्व कर लेना। आपको ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को फॉलो करना बिल्कुल भी मत भूलना और एक बार ना ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करके देखना। एक बार ट्राई करना, एंजॉय करना एंड बाय बाय।